यहाँ तो संसार में, यहाँ गृहस्थ दशा में रह कर के सिद्ध की अनुभूति, ऐसा धर्म आज तक तुमने सुना नहीं। धर्म इतना सरल है, धर्म इतना सरल है, कठोर ने कठिन तुम्हें सुनाया गया है कि घर में से बाहर निकलो धर्म होगा, मंदिर में जाओ धर्म होगा। यहाँ तो घर में रह कर के धर्म हो सकता है, ऐसा नहीं, घर में रह कर के ही धर्म हो सकता है। कठोर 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 धर्म नहीं हो सकता, क्योंकि स्वभाव इतना कठिन नहीं हो सकता। स्वभाव तो उसे ही कहते जो सहज हो, कठिन कैसे हो? मिर्ची को तीखा होने में कठिनाई होगी? ओ हो हो ऐसा हो, वो दूर से तुम देखते हो इसलिए ऐसा लगता है, वो तो उसको तो पता नहीं। गुलाब के फूल को कांटे के संग में खिलने में कितनी तकलीफ होती होगी, कितनी कठिन तपश्चर्या गुलाब करता होगा कि कांटे के साथ में रह कर के खिलने में कितनी तपश्चर्या। वो गुलाब को पूछो, उसको तो पता भी नहीं है कि कांटा कहाँ उगा है, वो तो खिलता है अपने में। धर्म तो अपने में खिलने का नाम है, कांटे का तो पता नहीं रहता। मगर दूर से जो देखता है उसको ऐसा लगता है वो कांटे ही गिनता रहता है कि अरे इतने कांटे को सहन करने वाला गुलाब। ज्ञानी तो कहते हम तो विकल्प को भी सहन नहीं करते, विकल्प को भी सहन नहीं करते। ये चैतन्य परमात्मा में राग और द्वेष को भी सहन नहीं करने वाला, ऐसा ये ये सहज सहज सहज। मुनिराज की तो वह दशा है। कितने मिले होंगे आचार्य कुंद कुंद देव को रोकने वाले, ग्यारह साल का बच्चे उसको रोकने वाले मिले नहीं होंगे क्या? सबने कहा होगा चला जा, जा जंगल में जा। मगर भीतर में ग्यारह बरस के बच्चे को सर्प नहीं, ज्ञान की अवस्था में ज्ञान की सत्ता का दर्शन हुआ, ऐसा ये। और उसके लिए बरसों तक पढ़ना पड़े ऐसा कहाँ, वहां तो बरसों कहाँ बीते, बचपना था, बचपन का खेल खेलने वाला बच्चा। इसलिए हे ज्ञान दीपक, ये जागृति भगवान, तो एक समय के लिए भी निराश मत होना। तुझे डराया गया है कि धर्म बहुत कठिन है, धर्म कठिन नहीं है। और धर्म कठिन है ये कहकर के तुझे अधर्मी कह दिया। ऐसे हो कि तू तो क्रियाकांड करता नहीं है, तू तो पूजा भक्ति करता नहीं है, तू तो चावल चढ़ाता नहीं है, तू अधर्मी है। अधर्मी ही तुम्हें अधर्मी देख सकता है, धर्मी तो तुम्हें परमात्मा देखेगा।
अधर्मी ही तुम्हें अधर्मी देख सकता है, क्योंकि जिसकी दृष्टि में अधर्म है उसे अधर्मी दिखता है। जिसकी दृष्टि में ज्ञान सत्ता चैतन्य सत्ता है, उन्हें तो प्रत्येक आत्मा में चैतन्य सत्ता दिखती है। ऐसा ध्रुव चैतन्य परमात्मा ये मैं हूँ। भगवान ये पहाड़ का पड़ोसी भी नहीं, परिणाम का पड़ोसी मैं चैतन्य परमात्मा हूँ। ये जागृति हो अनित्यता के काल में भी मैं इस शरीर को अभी रोक नहीं पाता, मेरा अधिकार कहाँ, ये शरीर मेरा है नहीं। ऐसा अभी देखो ये शरीर कांप रहा है, ये ठंड में जो कांपता हुआ शरीर यदि मेरा होता तो कहूँ कंपन रुक जाए, तो रुकता नहीं है। अरे अनंत चतुष्टय जिनके प्रकट हुए, ऐसे तीर्थंकर भगवान को भी कंपन रुका नहीं। सहयोगी केवली है, कंपन होता है वहां पर भी, कंपन पर भी अधिकार नहीं। ये तो आत्मा के कंपन पर अधिकार नहीं है, तो ये देह के कंपन पर मेरा अधिकार कैसा। कंपन के काल में भी अकंप चैतन्य सत्ता की जागृति, ये जागृति धर्म, ये जागृति धर्म। दर्पण के सामने ऐसा, दर्पण के सामने ऐसा पुतला दर्पण के सामने कांपता हो और वो तुम्हें दिखाई देता हो, ये जो तुम्हें दिखाई देता हो, ये दिखाई देने की क्रिया के काल में ऐसा जब दिखाई देता हो, उस समय तुम्हें ये जागृति की दर्पण में कंपन नहीं है। सागर की लहरों को उछलता उछलता तुम दर्पण में प्रतिबिंब होता हुआ देखो तो दर्पण नहीं उछलता है, ये जागृति। कांच के गिलास को फूटता हुआ तुमने दर्पण में देखा कि दर्पण नहीं फूट गया, ये जागृति। ऐसे ही ये कंपन वाला बिखरने वाला ये देह ज्ञान में जानने में आता है, उस ज्ञान का बिखरना नहीं हो रहा है भगवान। ये ज्ञान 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 ही मैं हूँ। ऐसा किन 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 ज्ञेयों का हिसाब करने जाऊं फिर, एक ज्ञेय थोड़ी है, अभी ये फिर वो फिर वो फिर वो, ये ज्ञेय तो कितने। ऐसा चैतन्य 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 चैतन्य, एक चैतन्य। ऐसा ज्ञेयों का हिसाब करना हो तो धर्म कठिन है कि कौन कौन से ज्ञेय, Samaysaar, pravachan सार, नियम सार, अष्ट पाहुड़, पंचास्तिकाय संग्रह, ये पंच परमागम या पंच परमागम, ऐसा हो चैतन्य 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 चैतन्य, इनमें ये को ये ज्ञेयों के भेद है, ये ज्ञेयों के भेद। ये पांच आगम है ना, आज का दिन भी पांच का दिन है ना, पांच पहाड़ का दिन नहीं है आज, तीन दो का दिन है, आज का दिन तीन दो का दिन है। तीन दो पांच होते हैं ना, वो पांच पहाड़ पर इसलिए आने का भाव आया। और अभी ये ऐसा हो तीन दो का विभाजन, शास्त्रों में इतना तीन दो का विभाजन किया और उसमें ज्ञान में ज्ञान को कैसे जानना, ये कला, ये कला, ये कला। पांच परमागम है ना, उसमें भी तीन और दो का विभाजन है। आज का दिन तीन दो का दिन है ना, क्योंकि तीन शास्त्र ऐसे हैं जिनके आगे हम सार लगाते हैं ना, सार, Samaysaar, pravachan सार और नियम सार, और दो अलग है, अष्टपाहोड़ और पंचास्ति का संग्रह। मगर सार वाले तीन तीन सार कहे। आज का तीन तीन दो का दिन है, तीन दो तीन दो का दिन है भगवान। पांच ज्ञान में तीन ज्ञान तो प्रत्यक्ष है और दो ज्ञान परोक्ष है। आज का दिन तीन दो का दिन है। अवधि ज्ञान, मनपर्यय ज्ञान और kevalgyan, ये प्रत्यक्ष ज्ञान है। और मति ज्ञान श्रुत ज्ञान जो है, ये मति ज्ञान श्रुत ज्ञान ये परोक्ष ज्ञान है। ये तीन दो, मगर इन सब में घटित करना। पांच परमेष्ठी में तीन दो होते हैं, तीन परमेष्ठी गुरु होते हैं, दो परमेष्ठी देव होते हैं। आचार्य, उपाध्याय, साधु ये गुरु, और अरिहंत और सिद्ध ये देव। ये तीन और दो, तीन दो की जोड़ी तो बहुत लंबी जोड़ी है, बहुत लंबी, ऐसी लंबी जोड़ी है, ऐसी लंबी जोड़ी है भगवान। लौकांतिक देव, जब पंच कल्याणक प्रतिष्ठा महोत्सव भगवान का, वो तीर्थंकर भगवान का, वो तीन कल्याणक में बस आएंगे। वो दीक्षा कल्याणक, kevalgyan कल्याणक और मोक्ष कल्याणक, दो कल्याणक में तो आते ही नहीं। गर्भ कल्याणक और जन्म कल्याणक में तो ब्रह्मचारी, ये दो कल्याणक में तो आते ही नहीं। ऐसा ये ये तीन दो का तीन दो का स्वरूप है। किन किन की बात कहे भगवान, मगर इन सब में घटित, ये तो सब बुद्धि का खेल है कि पांच शरीर है, पांच शरीर में से तीन शरीर हमेशा नहीं रहते, औदारिक शरीर, वैक्रियिक शरीर और आहारक शरीर। मगर दो शरीर ऐसे होते हैं जो हमेशा आत्मा के साथ में अनादि से रहे, तेजस शरीर और कार्माण शरीर। वो तो विग्रह गति में भी रहते, एक शरीर में से दूसरे शरीर में जाए ना, तब भी ये दो शरीर तो हमेशा रहते हैं, तेजस और कार्माण। ये तीन दो का दिन, ये तो बुद्धि का खेल है। ये तीन दो में ऐसा एक नहीं हो, इसमें तो इतना ढेर सारा, अभी इतना ढेर सारा तीन दो का पांच का खेल है ना, उसमें ऐसा है। पांच इंद्रिय होती है, उसमें स्पर्शन इंद्रिय और रसन इंद्रिय है, उसको कामेंद्रिय कहते हैं। घ्राण इंद्रिय, चक्षु इंद्रिय और कर्ण इंद्रिय को भोगेंद्रिय कहते हैं। क्योंकि गुलाब का फूल वहां है, सूंघो, उसको छूने की जरूरत नहीं है। आंख से देखो टीवी को, कान से सुनो किसी गाने को, तो वो दूर से रह करके स्पर्श के बिना भी समझ में आता है। और रसगुल्ला जीभ को छूता है, पानी ठंडा गर्म चमड़ी को छूता है। तो जिसको छूना ये इंद्रियों में निमित्त के लिए अनिवार्य है, निमित्त के रूप ऐसा छूना, उसको कामेंद्रिय कहते हैं। ये तीन और दो, तीन इंद्रिय है वो भोगेंद्रिय है और दो है वो कामेंद्रिय। ऐसे तो कितने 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 भेद है। पंच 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 बालयति तीर्थंकर हुए ना, उसमें तीन है वो लगातार हुए क्रम से। नेमिनाथ भगवान, पार्श्वनाथ भगवान और महावीर भगवान, ये तीनों कंटिन्यूस हुए। और दो दूसरे हुए वासुपूज्य और मल्लीनाथ, वो वहां अलग से हुए। ऐसा ये तीन दो का दिन है, ऐसा तीन दो का दिन है। आ, आ, आ। पांच पांडव में तीन और दो की जोड़ी थी ऐसी। युधिष्ठिर, भीम और अर्जुन तीन थे और सहदेव, नकुल ये दो थे। ऐसा तीन दो की जोड़ी। इसका हिसाब करने बैठू, मेरे सामने अभी सौ बातें ऐसी सामने अभी आ रही है, एक सौ, जिसका कभी रहस्य कभी खोलूंगा। मगर ये सब बुद्धि, अब इसमें जो भेद जो है तीन दो का भेद, उसमें एक चैतन्य चैतन्य चैतन्य, क्योंकि आज का दिन तो तीन का दिन है, सी का दिन है, ए बी सी डी में सी, सी माने चैतन्य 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 का दिन है। ये चैतन्य तत्व के आश्रय से तीन दो चले जाते हैं। मिथ्या दर्शन, मिथ्या ज्ञान, मिथ्या चारित्र, ये तीन, और राग द्वेष के विकार, ये दो, ये दूर हो जाते हैं। तीन स्टंप भी चले जाते हैं, ऊपर की दो गिल्लियां भी चली जाती है। आज का दिन तीन दो का दिन है। ये पांच पहाड़ का पड़ोसी में, परिणाम का पड़ोसी में चैतन्य परमात्मा, ये चैतन्य परमात्मा, चैतन्य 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 भगवान, हे ज्ञान दीपक, इन सब भेदों को ज्ञानी जानता है। बुद्धि मगर ये जानता है कि ये जितने भी ज्ञेय ज्ञान में जानने में आ रहे हैं, ये ज्ञेयों की गिनती करने में रस होगा तो संसार है, वो कठिन भी है। ज्ञेयों की गिनती कितनी कठिन है, ये सब ज्ञेयों को याद रखना कितना कठिन है, और एक ही इन सब में व्याप्त एक ज्ञान की सत्ता जिसको याद भी नहीं करनी पड़ती। याद करने का नाम धर्म नहीं है। जब आत्मा की याद आए तब समझना कि अभी अधर्म चल रहा है। ऐसा ये कि उसमें भूलना छुपा नहीं, कुछ एक समय के लिए भी भूल गया, मैं एक समय के लिए भूल गया, वो भूल जाने में वो स्वीकार कर लिया। आज पूरे दिन भर satsang होने वाला है, हाँ? पूरे दिन भर मेरी तो भावना है आज पूरे दिन भर satsang हो ऐसा, और होगा होगा और होगा।